दोस्तों, आज हैं हम चने के खेत में। ये चने की फसल है, इसको पानी वानी नहीं पिलाया जाता है क्योंकि बारिश का जब बारिश हो जाती है खेत में तो पर्याप्त नमी होने के कारण बीज बो देते हैं और ये फिर उसी नमी से ये फसल पूरी पककर तैयार होती है। क्योंकि इसको पानी अलग से पिलाया नहीं जाता है तो हालांकि उपज थोड़ी कम होती है, लेकिन फिर भी ये किसान के लिए फ़ायदेमंद इसलिए है क्योंकि किसान को खेत वैसे ही जोतना होता है, फसल पकने के बाद में खेत जोतना होता है, तो उसी के अंदर इसको बीज डाल के जोत देते हैं तो जो है किसान को यहाँ पर ये फ़ायदा हो जाता है। ये आप देख सकते हैं अच्छी फसल है, अभी लगभग तैयार होने वाली है फसल, अभी सप्ताह भर का टाइम और है। अभी आप आगे देख रहे हैं तो मैं आपको बता रहा हूँ कि ये फसल तैयार हो चुकी है। ये बीच में कई कई है जो अभी हरे हैं, तो ये जब पीले पड़ जाएंगे पूरे तो उसके बाद में इनको जो है उखाड़ कर ले जाएंगे। ये देखिए इस प्रकार से ये सूख कर ऐसे वाइट वाइट हो जाते हैं, तब कहीं जाकर ये फसल पक जाती है। ये देखिए इस प्रकार से अंदर चने का दाना इस प्रकार से पीला पड़ जाता है और हरे दाने में ये इस प्रकार से चने का दाना जो है ये हरा रहता है। देखिए, तो इसी प्रकार के वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और शेयर करना।